बच्चों देखो ग्यान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ, शिक्षा दर्शन जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी यह शिक्षा विभाग राजस्थान सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कारिक्रम डीडी राजस्थान पर प्रसारित किया जा रहा है, जिससे सभी डीटी एच वो केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है, न अभी विश्यों की विशयवस्तू अतियंत रोचक तरीके से समझाए जाएगी, तथा प्रतियेक्षनिवार को विभिन शेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ-साथ मनोरंजग कहानियों वकट पुतली के खेल का भियानन ले स राजस्थान राज शेक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षन परिशत उदैपुर के तत्वावधान में इस कारिक्रम के अंतरगत कक्षा एक से बारा तक के लिए प्रती दिन सवा तीन घंटे के लिए शेक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस क के लिए साड़े बारा से डेड़ बजे तक तता कक्षा ग्यारा एवं बारा के लिए डेड़ से धाई बजे तक तता कक्षा एक से पांच के लिए तीन से साड़े तीन बजे तक एवं कक्षा चैसे आठ के लिए साड़े तीन से सवा चार बजे तक शेक्षिक कारिक्रम प् आज का हमारा टोपिक जैसा कि आप इसकिन पर देख पा रहे हैं आज हम पढ़ेंगे पत्र लेखन जी हां पत्र लेखन कक्सा नो रचना प्रकरण के अंतरगत आता है और भाग एक क्योंकि इसके दो पार्ट में ने किये हैं एक अपचारिक पत्र का और दूसरा अनपचारिक पत्र का क्योंकि पत्र के मुख्य रूप से दो भेद माने गए हैं यह आपके सरका नाम है करें शरुवात चलिएगा पत्र लेखन नाम से पता चद्रा है पत्र लिखते समय ध्यान रखने योगी कुछ बिंदु है ऐसे कौन-कौन से बिंदु है जिनको ध्यान में रखकर ह पत्र लेखक तता प्रापक की आयू योग्यता पद आधि का ध्यान में रखना चाहिए पत्र लेखक यानि जिसको हम पत्र लिखेंगे उसको तता प्रापक यह जो पत्र को प्राप्त करेगा उसकी आयू उसकी योग्यता उसकी पद उसकी अन्य तमाम योग्यताओं को ध् पत्र बेज रहें वो हमसे बड़ा है तो उस समय अभिवादन के लिए जो बड़ों के साथ अम अभिवादन सब्द जोड़ते हैं उनी का इस्तिमाल किया जाना चाहिए यह आप से छोटा है जो पत्र को प्राप्ट कर रहा है तो उसके लिए प्रिये सने हैं या अनने सब्द का इस्तिमाल किया जाना चाहिए पत्तर सार गर्बित होना चाहिए एक इंपोर्टेंट बात अक्सर हम लोग देखते हैं कि मालब आप यह सोचते हैं कि बहुत बड़ा बात करें प्रिक्साओं के साफ से नहीं अपर तो अकेडमिक प्रिक्साओं के साफ से वह सही नहीं माना जाता है पत्तर सूलेक में लिखा होना चाहिए जो पत्तर लिखे उसके वर्त ने शुद्ध होनी चाहिए जिसको पत्तर आप बेज रहे हैं वो आपके पत्तर की लेखनी को इस पश्ट और पर पहचान सके अन्यता उस पत्तर को बेजने से कोई मतलब नहीं रहेगा पत्तर में सरल बासा का प्रियूग किया जाना चाहिए जी हाँ जो पत्तर है उसकी बासा एकदम सरल होनी चाहिए इस पश्ट होनी चाहिए और मैं तो यू कहूंगा कि बहुती आसान बासा का प्रियूग होना चाहिए ताकि जिस आपके और जो सामने वाला है जिसको आप पत दिनाग भेजने वाले का नाम आदिका इसपस्ट उल्यक किया जाना चाहिए किस विश्य में पत्तर बेजा जा रहा है मलब बधाई पत्तर बेज रहे या पिर वेवसाइक पत्तर बेज रहे या पिर कारेले पत्तर बेज रहे उसका उल्यक होना चाहिए कहां से बेजने इस्त जो मैं आपको बता देता हूं एक तो होता है प्रेशक और एक होगा साती हूं प्रेशिती प्रेशक और प्रेशिती प्रेशक का मतलब होता है समझ में आगे एक सेंडर होता है इसको बोलेंगे हम भेजने वाला जो पत्तर भेजता है उसे बोलेंगे बेजने वाला और रिसीवर में हो जाएगा प्राप्त करने वाला करने वाला ये दोनों के दोनों शब्द आपको याद रखना है क्योंकि तमाम पत्तर वेभार में हम इन दोनों शब्दों का इस्तेमाल करेंगे ठीक है तो एक तो जाएगा क्या प्रेशक बेजने वाला और एक हो जाएगा प्रेशिती प्राप्त करने वाला ठीक है पत्तर अगर आप पत्तर लिखे रहे तो उसमें किसी प्रकार की काट चाट नहीं होनी चेहे अगर पत्र में काट चाट है तो फिर वो पत्तर प्रबाहु यह नहीं माना जाएगा हम्मोंमन हम लोगों को यह चाहिए जो निश्करस तोर पूरुनत ध्यान देना चाहिए इन बिन्दों को ध्यान में रखकर यादी पत्र विवार करेंगे तो आपके पत्र विवार का जो तरीका है या आपका पत्र लिखने का उद्देशे निशन्दी रूप से सपल हो पाएगा पत्रों के कौन-कौन से प्रकार है पत्रों को दो ट्र परगू में विवक्त किया जा सकता है एक तो अप्चारिक और एकनम पत्र अप्चारिक पत्र और एकनम पत्र यह बिना नपन लेट little ओप चार cats 200 क्या होता पत्तर लेखक का कोई निजी या पारिवारिक समंद नहीं होता है एक इंपोर्टेंट बात उपचारिक पत्तर कब लिखा जाता है जैसे में हूँ और यह आप मेरी जानकार है तो मैं आपको पत्तर नहीं लिखूंगा बात साप है पत्तर लेखक का अगर माली जी व्यक्तिग पत्तों पत्त्तों में वेक्तिगत समाचार पर बातचीत आत्मेता का कोई स्था नहीं होता आत्मेता होनी नीची यह Zurich चाहते हो वही बात केंडर यानी मूल भूमिका कियन पत्तों सब्सक्राइब इंतरगत वही बात होती जो आप कहना चाहते हो इसमें आत्मेता अपनापन लगाओ इन सब्दों का कोई भी इस्तान नहीं होता ऑपचारिक पत्रों में निम्नांकित प्रकार के पत्तर सामिल किये जा सकते हैं मलब इन इन पत्रों को ऑपचारिक पत्रों में सामिल कर सकते हैं नम्मर एक है प्रातना पत्र ये भी किसमे आता है औप चारिक पत्र में यह दिए आप अपने प्रधानाचारिय को अवकास के लिए पत्र लिखते हैं तो सातियों वो पत्र किसमे आएगा औप चारिक पत्र में विद्धाले के प्रधानाचारिय प्रधानाचारिया या मुख चाहत्तरवती अत्वा विद्याले से समंदीत किसी प्रकार की कटिनायी या समस्या से समंदीत जो पत्तर लिखते हैं वो किसमें आएगा पराथना पत्तर में आएगा ठीक है एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ विद्याले के परदानाचार्या, मुख्या अध्यापक को हम लोग अवकाश से समंदित या Пीस माप करने के लिए हम फितर की अतवा विद्याले से समंदित किसी प्रिकार की कटिनाय या समस्या से समंदित जो पत्तर लिखते हैं तो वो प्रातना पत्तर में आता है आवेदन पत्तर ये क्या होता आवेदन पत्तर में बता देता हूं किसी कमपनी संस्ता अत्वा ओद्यों की इकाई आधी में नोकरी आधी के लिए अगर कहीं आप नोकरी लगना चाहते हैं उनके लिए यह आप आव भां बहां को इसको जानते हैं किसको संस्ता का मालिक है तो आपके और उनके बीच में किसी प्रकार का वेक्तिकर समन्ध ही नहीं बदाई पत्र किसी अधिकारी द्वारा अपने अधिनेस्त व्यक्तिकी कि कि विशेश सपलता या उपलबदी आदी के लिए जो पत्तर लिखता है यानि मालीजेगा मैं परदानाचारी हूं मेरे अंडर में मालीजे मेरा लेक्चर है या सेकंड ग्रेड या थर्ड ग्रेड टीचर है अगर वह कोई बहुत बढ़ी प्राप्त करते हैं तो मैं उनको पत किसी करमचारी की विदेश यात्रा वही बात है जैसे मैं परदानाचारी हूं फिर रेपीट कर रहा हूं अगर मेरे विभा का कोई भी वेक्ति विदेश यात्रा पर जा रहा है तो मैं उसको क्या लिख सकता हूं सुब का अमना पत्तर लिख सकता हूं यदि मालीजे किसी का परमोशन हो जाती है पढ़ ऊनती हो जाती है तो मैं उसे मैं पत्र लिकोंगा वो सुबकामना पत्र तो हो गया होगा लेकिन वो किसके अंतरगत आएगा वह जो पत्तर है वो साथी ओभाएगा ऑप्चारिक पत्तर में दन्यवाद पत्तर क्या होता है किसी विशेश उत्सव कार्य गोश्टी कार्य करम सीविर प्रसिक्षन कार्य करम आदी में सयोग देने के लिए किसी विशेशगे सिक्सावज आदी को दन्यवाद देने के लिए जो पत्तर काम में लेते हैं उन्हें दन्यवाद पत्तर का जात शिवार परसिक्षन कारिकरम आदी में सयोग देने के लिए किसी विशेशग्य आदी को धन्यवाद देने के लिए जो पत्तर काम में लेते हैं उसे क्या का जाता है धन्यवाद पत्तर है और धन्यवाद पत्तर भी किसमें आएगा ये भी आएगा आपका ओपचारिक पत्तर म लिए श्वयम या उसके परिवार के किसी सदसे के दुरगड़ना गरस्त हो जाने या किसी अन्य प्रकार की सोक जनक गड़ना पर सांतुना देने के लिए जो पत्तर काम में लिया जाता है उसे क्या कहा जाता है सांतुना पत्तर समझ में आगे कोई अधिकारी है और माली जी इसके अंडर में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं वहां किसी भी वेक्ति के अगर मोत हो जाती है या उनके परिवार जनू की मोत हो जाती है तो वहां जो पत्तर लिका जाता है और सांतुना का मलब सांती प्रधान करने के लिए जो पत्तर लिका जाता है वो सांतुना पत्तर ह मैं आपकी जानकारी के लिए बात बताना चाहूंगा कि सांतोना पत्र हो चाहिए धन्यवाद पत्र हो चाहिए सुबकामना पत्र हो बदाई पत्र हो आवेदन पत्र हो प्रातना पत्र हो ये सारे के सारे पत्र किसके अंतरगत आएंगे ये सारे के सारे आएंगे औप चारिक मैं फिर रिपीट कर रहा हूं जांप अपनी जानकारी नहीं हूं किसी से भी वहां जो पत्र लिखते हैं वो उपचारिक पत्र होगा शिकायती पत्र भी उपचारिक पत्र में आएगा किसी समस्या से समंदित अपने विचार या कटिनाई अधिकारी तक पहुंचाने के लिए जो पत्तर लिखते हैं उस शिकायती पत्तर होता है संपाद के पत्तर क्या होता है किसी समाचार पत्तर के संपाद के माद्यम से अपनी बात सरकार या अधिकारियों तक पहुंचाने के लिए जैसे मालीजे अपने याँ विद्धित कटोती हो रही है तो हम देनिक बास करके प्रदान संपादों के नाम पत्तर लिख सकते हैं कि साब आप अधिकारी हूँ या राजिस सरकार को चेता ही है कि हमारे बिजली के आप और 34 तोर पर जारी हो सके तो जो संपादे के पत्तर है वो भी किसमे आएगा आप चारिक पत्तर की स्रेणी में आता है वयवसाइक पत्तर है वयवसाइक पत्तर जानते हैं क्या मलब बिजनिस के लिए जैसे माली जी मेरे कपड़ों का व्यापार है मैं किसी और को लिखूंगा कपड़े का व्यापार के लिए या माली जी मेरे दवाईयों का व्यापार है तो अगले को भी हम लिख सकते हैं व्यापारिक प्रतिष्टानूं प्रकासियों पुस्तक विक्रेता हूं आधी को लिखे गई पत्तर क्या कहलाते हैं वेवसाइक पत्तर है कौन से पत्तर होंगे वेवसाइक पत्तर है यहां तक आपको बात समझ में आ गए होगी, तो मैं एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ, आपचारिक पत्तर में कौन-कौन से आएंगे, बोलिए, प्रातना पत्तर भी किसमे आता हूँ, आवेदन पत्तर किसी के लिए आप दे सकते हैं, प्रदना चारिक को वो भी किसमे आएगा, आ पत्तर भी आप दे सकते हैं, ये भी उपचारिक में, इसी प्रकार हम बात करते हैं, देखेगा, सुबकामना पत्तर भी उपचारिक में, धन्यवाद पत्तर भी उपचारिक पत्तर में आएगा, सांतोना पत्तर भी उपचारिक में आएगा, सिकायती पत्तर भी उपचारिक में आएगा वेवसाइक पत्र भी किसमें आएगा ओपचारिक के अंतरगत ही आता है ये बात भी आपको अची तरह से समझ में आ जानी चाहिए ठीक है अब हम बात करते हैं ओपचारिक के बाद नम्मर दूसरा जो पत्र का प्रकार वो है अनौपचारिक पत्र ये क्या होता है अनोपचारिक पत्राचार उन वेक्तियों की साथ किया जाता है जिन से पत्र लेकर का वेक्तिगत समन्द होता है जैसे मेरा आपसे वेक्तिगत समन्द है तो मैं ऐसी इस्तिती में आपचारिक पत्र नहीं लिकूंगा बलकि ऐसी इस्तिती में मैं अनोपचारिक अरे भाई फोर्मल है फोर्मल्टी जो होती है अपचारिक में अनोपचारिक में आपको जानता हूँ वेक्तिगत इस तरपर जानते हैं एक दूसरे को तब जो पत्र लिखे जाते हूँ किसरेनी महेंगे अनोपचारिक में अपने मित्रों को लिखा जा सकता है माता पिता को लिखा जा सकता है क्योंकि मित्रों को भी जानते हैं माता पिता को भी जानते हैं अन्य समंधियों आधी को लिखे गई पत्र अनोपचारिक पत्र किसरेनी में आते हैं। अनोपचारिक पत्रों में आत्मेता का भाव रहता है। समझ रहे हैं आप लोग आत्मेता का पुट रहता है। तता व्यक्तिगत बातों का उलेक भी किया जाता है। आत्मेता का पुट होता है और व्यक्तिगत बातों का उलेग भी किया जाता है जैसे माली जी मैं अपने माता पिता को लिख रहा हूं तो गर के और सद्धिश्यों के बारे में भी हम लिख सकते हैं जबकि आपचारिक पत्र में ऐसा देखने को नहीं मिलता और ऐसा उलेग किय अभी नहीं जा सकता है अनोपचारिक पत्रों में निम्न लिकित प्रकार के पत्तर रखे जा सकते हैं इसमें भी आ सकते हैं धन्यवाद पत्र है लेकिन एक ही लाइन बता देता हूं ये सारे के सारे पत्तर कहां लिके जाते हैं व्यक्तिगत इस्तर पर व्यक्तिगत इस्तर पर दन्यवाद पत्र जैसे माल लीजिएगा मैं किसी भी अपने छोटे को अपने से बड़े को अपने मित्र जिसको मैं जानता हूं अगर मेरी उसने साहिता किये तो मैं उसको दन्यवाद पत्र लिख सकता हूं लेकिन कब लिखूंगा जब व्यक्तिगत इस तरपा जानते है बदाई पत्र जैसे मालनी जे मेरा चोटा भाई है और उसने पूरे के पूरे इंडिया में वर्ल्ड कप जीतने में किर्केट मैंच मैं मैं तुमन भूमी कादा की तो मैं मेरे भाई को जो पत्र लिखूंगा क्योंकि मैं उनको जानता हूँ तो वहाँ जो पत्त होगा, कौन सा होगा बदाई पत्त है, कॉंग्रेचुलेशन, सुब कामना पत्त भी लिख सकता हूँ, मालिजी किसी ने परिवार के मित्र है, दोस्त है, सगे हैं, समन्दी है, उन्होंने बहुत अच्छा काम कर दिया, ये दिया हम उनको जानते हैं, तो अमारे कोई प्रोग्राम हो, पंक्षन हो, अपने घरवालों के अलावा, अपने दोस्तों को, अपने सगे समन्दी को बुलाए जाता है, तो निमंत्रन पत्तर, एक होता है, आमंत्रन पत्तर, और निमंत्रन पत्तर, अगर आप अंग्रेजी के साब से देखेंगे, तो दोन निमन्त्रन पत्र में देखेगा दोनों सब्द बने मंत्रन से मूल सब्द मंत्रन इधर भी मंत्रन इधर नी उपसर्ग लगाओ इधर आपसर्ग लगाओ वह मंत्रन मंत्रन का मुलता है बुलावा जिसमें आने पर बोजन व्यवस्ता की जाती है यानि बोजन करवाये जाता है निमंत्रन पत्र आमंत्रन पत्र क्या होता है वह बुलावा जिसमें क्यों आओ तालियं बजाओ और वापिस निकल जाओ जाओ बोजन की व्यवस्ता नह मंत्रन पत्र होता है जैसे मालीजी कोई भी राजनेत आते हैं तो अकबार में पढ़ते हैं कि उस सड़क की उद्गाटने में आप साधर आमंत्री थे तो इसका मलब वहां चले जाओ तालियां बजाओ उबाशे लो वापिस लोटाओ निमंत्रन पत्र में आपको खाने की वि जाता है तो उनके परिवार जन्मार जाते हैं उन खुद को व्यक्तिगत और पर मसानटो पत्र लिखते हैं इसारे के सारे किस में हैंगे यह सारे के सारे आनोपचारिक पत्रों में समझ में आए जैसे जहार पर्मलिटी जो ठीच और भी में लिखने वाला और बेजने वाला एक दूसरे को जानते हैं ठीक है अब आप चारिक पत्र है इसका फोर्मेट में आपको समझाता हूं क्योंकि आप से लिखवाया जाएगा आप चारिक पत्र का फोर्मेट क्या होता है प्रातना पत्र देखेगा इसमें सबसे पहला प्रातना पत्र क्य आने बहुत सारे फोर्मेट तयार कियें इनको ध्यान में रखकर आप बहुत आची तरह से पत्र लेकर कर सकते हैं देखेगा सेवा में कि शिरीमान प्रदानाचारी मोहदे राज के उचमादें विग्वीदाले इलाबाद या खन देवत विसी ये आवकास के समंद में मानने वर मोहदे अपन सबसे पहले सेवा में लिखेंगे फिर यहां विशे लिखेंगे फिर यहां मोहदे लिखेंगे हागे क्या करें सैव विने निवेदन है कि पिछले तीन दिन से मेरा स्वास्ते ठीक नहीं है और इस कारण विद्याले में उपस्तित होने में मैं सम्रत रहा हूँ अतर स्रीमान जिसे प्रातना है कि 2 दिसंबर 2020-2021 जो भी आप जिसमें पढ़ रहे हैं जिस वर्स में आप पढ़ रहे हैं तो 2 दिसंबर 2000 जैसे मालने जी 21 लिख देता हूँ अब आएगा 21 तो से 5 दिसंबर 2021 तक 4 दिन का उका स्विकर्थ करने की करपा करें इसके लिए में सदेव आपका आभारी रहूँगा आपका आग्या कारी सिसे सजल प्रभाकर कक्सा 9 बै दिनांग 2 दिसंबर से लिख रहा तो 2 दिसंबर ही लिखेगा राइट अब एक बात बताईए व्यक्तिगत इस तर पर सजल प्रभाकर प्रधानाचारी इलाबाद को नहीं जानते हैं व्यक्तिगत इस तर पर अगर जानते ने तो फिर अनुपचारिक पत्र होता लेकिन जो प्रात्ना पत्र होता है इसमें गुरू और शिश्य का समन्द तो है लेकिन व्यक्तिगत इस तर पर उसका कोई भी समन्द नहीं होता है लिख देंगे क्या एक बार पुने देखेगा इ आप चाहे तो दिनांक से उपर लिख सकते हैं, बीच में धन्यवाद, कहां इसके नीचे देखेगा ये, कक्षा नो के इस साइड में, मतलब इस समझ रहे हैं आप लोग यहां, फिर नीचे दिनांक आ जाएगी, आप चाहे तो लिख सकते हैं, नहीं भी चाहे तो कोई दिखत नहीं, बुक्त बैंक योझना से पाट्टे पुस्तके प्राप्त करने के लिए अपने विद्धाले के परद्याärाचारी के प्रातना पत्त्र लिकिए, ये भी सेवा में परदानाचारी को लिख रें विशिय क्या बुक बेंक योजना से पाटे पुस्त के प्राप्त करने के समंद में कोई बुक बेंक योजना है में कक्सा नो ऐकाव विद्यार्थी हूं भिल्कुश सही है मेरे पिता जी व्रट एकदम भुजूर्ग है कमजोर है आर्थिक विपनता के कारण यानि मेरे पास पेसे नहीं आर्थिक संपंता अमने पेसे वाला और आर्थिक विपन्ता के कारण में बड़ी कटिनाई से अपना अध्यन कारिय चला पा रहा हूं मैंने किसी प्रकार विद्याले सुलक तो जमा करा दिया है मला आपकी स्कूल में पीस तो जमा करा दिये किन्तु पाटे पुस्तकुं का प्रभंध कर पाने में ऐस समर्त हूं यानि मैं किता में भी नहीं खरीद सकता है मैंने पिछले वर्ष कक्सा 9 की प्रिक्षा में प्रिक्षा में 55% अंक प्राप्त किये थे असा है आप इस वर्ष भी मेरे लिए बुक बेंक योजना से पाटे पुस्तकों की वेवस्ता कराने का कश्ट करेंगे बिल्कु सही है बुक बेंक की योजना से बच्चों को बहुत कम सुल्क लेकर उनको पुस्तके दी जाती है और जैसे ही आपका सत्र जिसको आप कहते हैं सेशन समाप्त होता तो उन किताबों को वापिस जमाख करवा दिया जाता है ताकि अगले सेशन में फिर किसी नीडी वेक्ति को जरूरत मंद वेक्ति को उनसे साहिता मिल सके आपका आग्यानुवरती रमेश कुमार कक्सा नो ए और यहां जो आप बता रहों नहीं ये ये वाली बात इससे जश्ट नीचे यहां आप लिख लीजिएगा धन्यवाद और नीचे दिनांग 14 सितंबर 2021 को ये बात लिख रहा है ताकि मैं अच्छी तरह से पढ़ पाऊं एक बार पुने सुन लीजिएगा देखेगा सेवा में स्रीमान प्रधानाचारी मोदे वही जो हम लिखते हैं विशिये आपको बताये जा चुका है फिर इसके बाद क्या आएगा मोदे उधर आपका या जाएगा और इधर आजाएगी दिनांग दिनांग से उपरा गौरो भारतिये हैं विद्याले में बोतिक स्विदाओं की कमी का उल्ले करते वे उनकी पूर्ती है तुप प्रधानाचारी को पत्तर लिखेगा उनकी जो पूर्ती हो रही है इसके लिए प्रधानाचारी को एक पत्तर लिखने कि आपको शक्त आउशकता है किसके लिए ब बालबारती सिक्सा विद्यापिर सरधार पुरा चात्र गौरु भारती नाम है। शुईदाओं की पूर्ति करने के समन्द में माननी वर निवेदना के हमारा विद्याल एक प्रतिष्टी सिक्षन संस्तान है यहां की सिक्सा पद्दती यह अनुसासन सदा प्रसंस नहीं रहे हैं किन्तु खेद है कि वर्तमान में विद्याले में सामाने परनीचर पंके केल सामान तता प्रियोग साला के उपकरनों का अबाव है पुस्तकालिय में पत्र पत्रिकाओं की भी नियमित पूर्ति नहीं हो पा रही है जिससे चात्रों के अद्देतन यानि अद्देन और नवेतम ग्यान की प्राप्ति में बादा आ रही है अद्देतन का मतलब आज तक जो ग्यानों ने प्राप्ति है वो भूल रहें और नवेतम का मतलब नवीन ग्यान को प्राप्ते नहीं कर पा रहे है इसलिए हमारा विक्तिगत आप से सुझाव है आग रहे है कि आप विद्याले में बोतिक संसादनों की पूरति करवाए कहने का मलब्स्त कालिम अच्छे प्लस उक्त उपरी प्लस उक्त यानि जो उपर लिखी गई है इन सुविदाओं को उपलगत करवाए आप लोग जल्दबाजी में कौण सा सब्द लिखते हैं उपरोक्त उपरोक्त कोई सब्द नहीं होता यह गलत सब्दे में बता देता हूँ आपका आग्यानुवरती गोरो भारते कक्सा नो ए फिर यहां आप लिख सकते हैं बीच में धन्यवाद नवी के नीचे यहां दिनांग 15 सितंबर 2021 में आप पढ़ रहे हैं लिक रहे हैं पढ़ेंगे देखेंगे पढ़ चुके हैं सबी चीज़े इस पर लागो रही हैं सही है वेवसाइक पत्र ये भी किस में आता वेवसाइक पत्र भी आपको पता ओपचारिक में जैसे दो बिजिनिसमेन आपस में बात चीट करेंगे तो वहां ओपचारिक पत्र लिखा जाएगा आप सचीन क्रिकेट कल्ब के प्रबंदक है आपने चाउला गेम्स एंड स्पोर्ट्स जालंदर को बोल बोर बैट्स का ओडर बेजाता पंदर दिन बाद भी सामान न प्राप्त होने पर फरम को एक समरण पत्र जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं रिमाइंडर समझ में आगए रिमाइंडर लेटर समरण पत्र इसका दूसरा नाम है अनुस मारक पत्र है जी हाँ समरण पत्र कह सकते हैं या अनुस मारक पत्र भी इसको आप कह सकते हैं सेवा में अब देखेगा मारकेटिंग मेनेजर चावला गेम सेंडी स्पोट जालंदर पंजाब यह जो लिकरे न यह कौन है और यह कौन है यह भी मैं आपको बता देता हूं यह तो है प्रेशीति का मलब प्राप्त करने वाला प्राप्त करने वाला जो पत्र को प्राप्त करेगा न वो है तो और यह है आपका कौन बताएए यह है प्रेशक प्रेशक का मलब पत्तर को भेजने वाला ठीक है इसको अंग्रेजी में बोलते हैं S E N D E R और इसको बोलेंगे R E C I V E R Receiver ठीक है यह बेजने वाला है और वो पत्तर को प्राप्त करने वाला है सेवा में नहीं यह पत्तर को प्राप्त करने वाला वो भेजने वाला ठीक है पंजाब और कौन बेजरा पुनित पालिवाल प्रबंदक सचिन क्रिकेट कल्ब मालवी नगर हापूट दिनांग इतने 6 मार्च 2021 विशिये तो अब आपको दो चीजी समझने पड़ेगी प्रेश सक बेजने वाले का तो का आएगा इस वोर और जो प्राप्त करेगा इस पत्त कर्पईया मेरे दिनांक 20 परवरी 2021 के ओडर पत्तर का आउलोकन करें मैंने जो 20 परवरी 2021 को ओडर मैंने बेजा था कि हमें यही चीज़े चाहिए 15 दिन बीच जाने पर भी ओडर में लिकित माल प्राप्त नहीं हुआ है सामान के ना आने से हमको बहुत प्रेशानी हो रही ह कर्पईया शिग्रा आती शिग्र जी हां शिग्र पलस आती शिग्र ओडर की आपुरती की वेवस्ता करें धन्यवाद बहुदे पुनित पालिवाल यह जो बेजने वाला नहीं आएगा बहुदे को न आएगा पुनित पालिवाल एक चीज़ याद रखना है इधर तो जो को प्राप्त करेगा उसका पता नाम Спbird जो बेजरे उसका नाम पता विश्य में वह आजाएगा नीचे नीचे तौनित यानि जो बेजनेवाला है को सिगनेचर और इनके यो मातरव नाम निचे नीचे ाएगा बहुत्य है में आपके सेतर में अधी करत मगान बनाई जा रहे हैं अन अधी करति का मनदब अन ऐफेर जिए का इनकी रोकताम के लिए जिवा अधिकारी को इक पत्रаете को मालब लिए जिस और रहे रहे हैं वहां अनावसिक रूप से लोग मकान बना रहे हैं अनन लिगली बना रहे है जो वेधानेkt ढंक से सही नहीं है तो वहाँ आप इसकी रोखताम के लिए जिला स्पथादिकारी को जो इस पत्तर को प्राप्त करेगा और ये कोन भेजने वाला जिसको हम बोलेंगे नाम से प्रेशक अंगरीजी में S, E, N, D, E, R और इधर हो जाएगा प्राप्त करने वाला ये भेजने वाला प्राप्त करने वाला नहीं भेजने वाला सेंडर ठीक है वई दिनांग 19 जनवरी 2021 आप लिख दीजेगा विशे अनदिक्रत निर्मान के विशे में महोदे आएगा आएगा मैं आपका ध्यान ध्याना कर्षन ध्यान प्लस आकर्षन से ध्याना कर्षन विहार में बड़े पेमाने पर हो रहे अनदिकरत निर्मानों की और आकर्षित करना चाहता हूं मैं आपका ध्यान कर्षन वीहार में बड़े पेमाने पर कोलोनी का नाम है होरे अनदिक्रत निर्मानों की और आकर्षित करना चाहता हूँ इस कोलोनी में कुछ भूम आपिया इस्ताने अधिकारियों की मिली भगत से निरंतर यानि लगातार अनदिक्रत यानि जो वेधानिक नहीं है निर्मान करा रहे हैं सारोजनिक मार्ग की भूमी दबाई जा रहे हैं तता नाले पर कबजे के प्रियास भी हो रहे हैं सारोजनिक पार का तो कोई पता ही नहीं है कि सारोजनिक जो पार कताना है उसका तो पता ही नहीं खा गए उसको तो इस बारे में विकास प्राधिकरन को भी कहीं बार सूचित किया गया है लेकिन इस दिसा में कोई कदम नहीं उटाय गया है आशा है आप इस दिसा में शिगरी उचित कार परवाई करने की करपा करेंगे मतलब कोलोनी की किसी एक व्यक्ति ने जिला अधिकारी को ये पत्तर लिखा कि कोलोनी में अवेद रूप से मकान बन रहे हैं बाग भगी चे या लोन बगेरा जो छोड़ा जाता है कुल मिला कि नेम के नुसार कोलोनी नई कट्री अवांचित और अनावसिक मकान बन रहे हैं करने की क्रपा करेंगे धन्यवाद बहुदे महेस्वर आचारी आपका महेस्वर आचारी महेस्वर आचारी उस कोलोनी का निवासिया कोई भी लिख सकता है आपके मोहले का डाकिया ठीक समय से डाक वित्रन नहीं करता इस समझ में डाक पाल को शिकाईती पत्तर लिखो जो डाकिया आज तो जमाना ही नहीं रहा लेकिन फिर भी पत्तरों की जो परंपरा वो काहिम है लिख देते हैं क्या दिक्कत है यह देखिएगा मैंने आपको बताया जिसको लिख रहे हैं तो यह हो गया प्रेश सीती प्राप्त करेगा यह और यह भेजने वाले हैं समझ में आगे प्रेश सक भेजने वाले पत्तर को भेजने वाला इदर आएगा समझ में आगे और पत्तर को प्राप्त करने वाला का नाम और पता इस साइड में आएगा ठीक है सेवा में डाक पाल मोदे नगर भरतपूर आसिस त्यागी जो बेज रहा है सचीवे नागरी कल्यान प्रिशद नगर जिला भरतपूर में दिनांग तेश परवरी दो हजजार आपी किस लिख सकते हैं विसे डाक वित्रण असंतो जनक होने की समझ में कि डाक का वित्रण सही डंग से नहीं हो रहा है इस समझ में पत्तर लिख रहे हैं महोदे इस पत्तर के माद्यम से में आपका ध्यान नगर भरतपूर में डाक वित्रण में हो रही गोर एविवस्ता के और आकरशित करना चाहता हूँ इस सेत्र का डाक या मादोदास अपने कारे में घोर लापरवाई बरतरा है उसके आने जाने का कोई निश्य समय नहीं है और डाक व्यक्ति के पते पर नहीं पहुंचा कर वह पत्तरों को बंडल किसी भी व्यक्ति के यहां डाल रहा है मलब सही जगे पत्तर नहीं पहुंचाता टाइम से नहीं पहुंचाता देरी कर देता है बिना जिम्मेदारी के हर किशे को पत्तर सौम देता है डाकिया की इस करत्वी विमुक्ता का दुसर परिणाम इस सेत्रे में अनेक निवासियों को बुखतना पड़ा है साकसात कार की तारिक निकल जाने के बाद पत्तर मिले हैं निवाशियों दौरा मंगाई जाने वाली पत्टर-पत्रकाई गाइब हो जाती है उसा है आप इस दिशा में उचित कारवबाई करने का स्रम करेंगे कष्ट्ट करेंगे धन्यवाद ये देखेगा भवदे असिस्त्यागी जो डाक विबा के मुकिया है डाक पाल मोदे क तो ये पत्तर लिकते तो फिर एक बारु दिखेगा इदर जी पेजेगक उसका आडेसे आएगा विसे वही आ गया मोध है और लास्ट में जिस ने पत्तर वेजा उसका नाम और कभी प्रेशिति का मतलब यह जो पत्तर को प्राप्त करने वाला और यह नाम है किसका बता यह अभीनों सर्मा यह है प्रेश्ट का मतलब होता भेजने वाले का नाम हमेशा इतने पत्रों में आपको बता दिया बार बार नहीं बताऊंगा अभीनों सर्मा सी मांसर और उनी जेपुरी इस पत्त्रों को बेजरें किनको संपादक मोदे देनिक बासकर जेपुर को तो इधर प्रेशक इधर प्रेशिती विशिये बिजली की कटोती से उत्पन समस्याओं की संदर्ब में मोदे में आपके लोग प्रिये पत्तर के मादिम से नगर में बिजली की कटो से उत्पन समस्याओं की और सरकार और विद्धित विभा के अधिकारियों का ध्यान आकरशित करना चाहता हूं बेशन गर्मी के मोसम में बिजली की निरंतर हो रही कटोती से जनता अत्य दिक्त्रस्त यानि प्रेशान हो चुकी है बिजली जाते ही सारा जन जिवन अस्त जिवन बेंक तता सरकारी काराले बिजली के बिना पंगू से हो गए सरकारी कारेलियों में भी बिजली नहीं आती है बेंकू में नहीं आती है तो लेंदेन करने में या और अन्य कामों के लिए नुक्षान उठाना पड़ता है बिजली कटोती का कोई निश्य समय नहीं है मेरा विद्धित परशासन से अंद्रोध है कि बिजली कटोती येदी करना आउशिक भी हो तो उसका समय सुन निश्यत किया जाना चाहिए और पहले बता देना चाहिए कि आज इतनी गंटे की बिजली कटोती रहेगी अन्यताम लोगों को नुक्षान होता है तता उसकी पूरू सूचना समाचार पत्रों आधी के माद्यम से उपभोकताओं को दी जानी चाहिए सह दन्यवाद बहुदिये कौन अभीनों शर्मा समझ में आ गए ये सारे की सारे पत्तर थे कौन से पत्तर एक बार फिर रेपीट कर रहा ह अपचारिक पत्तर ध्यान दीजिएगा अपचारिक पत्तर में सारे आते हैं बदाई पत्तर सांतोना पत्तर वेवसाइक पत्तर है लेकिन एक बार लाश्ट में बोल देता हूं जिसमें बेजने वाला प्रेशक और प्रेशिती के बीच में किसी भी प्रकार का कोई भी ये बको पढ़ेertos आप पार्ट याने अनुपचारिक पत्रों को पढ़ेंगे व्यक्तिगत समंद नहीं होगा तो कौ सा हो जाएगा अपचारिक पत्र फो मुझे उम्मिद से और ही अच्छी बच्चों पिछले भाग में हमने किया था पूर्ण वर्ग विधी और स्रिधर आचार्य विधी आज हम करेंगे इन दोनों विधियों पर अधारित प्रस्णावली 3.4 कोपी और पैन लेके त्यार रहे बढ़ते हैं प्रसन संख्या एकी तरफ देखे बच्चों प्रसन संख् कि विधी द्वारा क्या करना है द्विगा समीकन जो दे रखाया है उसको हल करना है पूर्ण वर्ग विधी के चर्चा हमने पिछले ही वीडियो में की थी क्या थी पूर्ण वर्ग विधी सबसे पहले अचरपत का पक्षांतित करते हैं फिर एक्स के स्कॉयर के गुणांग माइनस पाँच एक्स प्लस दो बराबर जीरो सबसे पहले क्या करेंगे अचरपद का पक्षांतरन करेंगे तो तीन एक्स स्क्वाइर माइनस पाँच एक्स बराबर माइनस दो यहां फिर हम क्या करते हैं एक्स स्क्वाइर के गुणां का भाग लगाते हैं तो 3 x square बटे 3 माइनस 5 x बटे 3 बराबर माइनस 2 बटे कितना बच्चों 3 यह आपके पास जाएगा x square माइनस 5 बटे 3 x बराबर माइनस 2 बटे 3 अगर आपको विदी अच्छे से clear नहीं है बच्चों तो steps भी आप 7-7 में इधर लिखते चलिए अचर पद का पक्षांतर करने पर जैसा कि मैंने उधरन में आपको बताया था x square के गुणांग का भाग देने पर ठीक है अब हम क्या करते हैं इस समीकर्ण में जो हमारे पास x का गुणांग आया है 5 बटे 3 इसका क्या करेंगे हम आदे का वर्ग दोनों तरफ जोड़ देंगे तो गुणांग के कितना है माइनस 5 बटे 3 है इसका आदा कितना हो जाएगा माइनस 5 बटे 6 हो जाएगा और इसका वर्ग हम क्या करेंगे दोनों और जोड़ देंगे बच्चों तो इसका वर्ग दोनों और जोड़िए X स्क्वायर माइनस 5 बटे 3X अपनी जगे X के गुनांक का आदा हो गया माइनस 5 बटे 6 इसका वर्ग आप दोनों तरफ जोड़ देंगे तो आपको मिल जाएगा माइनस 5 बटे 6 का वर्ग इस तरीके से समीकन मिल जाएगा देखिए इधर माइनस दो बटा तीन है इसमें भी हम क्या करेंगे माइनस पांच बटे चे का वर्ग जोड़ देंगे क्या फायदा होगा LHS में आपको मिल जाएगा A स्क्वाइर प्लस 2AB प्लस B स्क्वाइर और जो की क्या होता है A प्लस B का होल स्क्वाइर होता है यह इस रूपे में आपको दिखना है बच्चो तो यह हो जाएगा X प्लस B की जगे कितना है माइनस 5 बटे 6 का होल स्क्वाइर बराबर कितना है बच्चो माइनस 2 बटे 3 प्लस 25 बटे कितना 36 माइनस 5 का स्क्वाइर 25 और 6 का स्क्वाइर कितना हो गया बच्चो 36 अब आप क्या करेंगे आप आप इसे देखिए यह हो गया आपके पास X माइन 5 बटे 6 का whole square इधर आप LCM ले लिजिए कितना जाएगा 36 तीन का भाग लगाई है 12 बार 12 को 2 से कुना करेंगे तो यहाँ जाएगा minus 24 प्लेस 25 और यानि कि यह हो जाएगा 1 बटे 36 फिर हम क्या करते हैं बच्चों हम लेते हैं दोनो और वर्ग मूल लेने पर जब हम दोनो और वर्ग मूल लेते हैं तो इधर तो बच जाएगा minus 5 बटे 6 1 बटे 36 का वर्ग मूल कितना हो जाएगा यहाँ एक बटे 6 आ जाएगा क्योंकि आपने दोनो और वर्ग मूल लिया है इसलिए हम किस का साइन लगाएंगे प्लस माइनस का साइन लगाएंगे और x बराबर यहां हो जाएगा 5 बटे 6 प्लस माइनस 1 बटे 6 अब क्या करते हैं बच्चों हम एक बार प्लस का साइन लेते हैं और एक बार माइनस का साइन लेते हैं और माइनस साइन लेने पर बच्चों क्या आ जाएगा एक्स बराबर पांच बटे छे माइनस एक बटे छे अर्थार्थ चार बटे छे और चार बटे छे का मतलब कितना हो गया दो बटे तीन ये चार बटे छे आएगा और चार बटे छे का मतलब कितना हो गया दो बटे तीन पूर्ण वर्ग विधी सिर्फ आपको क्या करने है कुछ चरणों का अनुसरण करना है और आपके पास हल मिल जाता है बच्चो देखें नेक्ट पार्ट इसका पूर्ण वर्ग बनानी की विधी द्वारा द्विगा समीकर्ण को क्या करना है हल करना है समीकर्ण आपको दे रखा है स्टंडर्ड रूप में ही दे रखा है AX स्क्वाइर प्लस BX प्लस C बराबर 0 के रूप में ही दे रखा है तो आप इसको ऐसे ही रहने दीजिए ठीक है माइनस 2 बराबर 0 फिर प्रथम चरण में हम अचरपद का पक्षान त्रेंड करते हैं तो यह हो जाएगा 5X स्क्वाइर माइनस 6X बराबर प्लस का दो उदर जाकि 0 में एड हो जाएगा और कितना हो जाएगा प्लस का दो इसके बाद में हम क्या करते हैं X स्क्वाइर के गुणांक का भाग लगाते हैं तो जब आप x square के गुणांक का भाग लगाओगे तो x square minus 6 बटे 5 x बराबर कितना जाएगा बच्चों 2 बटे 5 आ जाएगा इसके बाद में हम क्या करते हैं x के गुणांक के आदे का वर्ग दोनों तरफ जोडते हैं x का गुणांक है minus 6 बटे 5 और minus 6 बटे 5 का जो आदा होता है वो होता है minus 6 बटे 10 इसका वर्ग हम क्या कर देंगे दोनों और जोड देंगे बच्चों minus 6 बटे 10 का वर्ग दोनों और जोड देंगे उससे क्या फायदा होगा आपको ये आपको मिल जाएगा इस रूप में x square minus 2 into x into minus 6 बटे 10 यहाँ plus लगा लेते हैं plus minus 6 बटे 10 का whole square बराबर 2 बटे 5 plus 36 बटे कितना बच्चों क्या यह आपको a square plus 2ab plus b square जैसा दिख रहा है हमेशा ऐसा ही दिखता है तो यहाँ से हमारे पास आजाएगा a plus b का whole square a plus b कितना है बच्चों minus 6 बटे 10 इसका क्या whole square और rhs में देखे बच्चों लगा लगांगे 20 20 में को 2 से गुणा करके लिखेंगे तो कितना जाएगा 40 और plus कितना है 36 अब आप क्या करते हैं आप करते हैं दोनों और वर्ग मूल तो लिखेंगे दोनों और वर्ग मूल लेने पर जब आप दोनों और वर्ग मूल लेते हैं तो यह हो जाएगा x minus 6 बटे 10 ठीक है और इधर बच जाएगा आपके पास रूट में plus minus 40 और 30 कितना हो गया 36 चालीस और 36 बटे 100 और यह जाएगा x बराबर यह minus का 6 बटे 10 उदर जाके plus का 6 बटे 10 हो जाएगा plus minus root 76 कितना होता है बच्चो रूट 6 लिख सकते हैं 2 root 19 ठीक है 2 root 19 क्या होता है root 76 क्यों क्यों आप क्या लिख सकते है 76 को आप लिख सकते हैं बच्चो दो गुणा दो गुणा 19 बटे 100 और 100 का root कितना होता है 10 ठीक है बच्चो क्लियर है अब देखिए LCM ले लिजिए तो आपके पास यह जाएगा X बराबर 6 plus minus 2 root 19 बटे 10 दो कॉमन लेके काट दीजिए तो X बराबर जाएगा 3 plus root 19 बटे 5 तो यह क्या हो जाएगा हल हो जाएगा 3 plus minus root 19 बटे 5 दोनों हल हो जाएगा एक बार plus का ले लिजिए sign और एक बार minus का ले लिजिए ठीक है बच्चो पूर्ण वर्क विदी में तो कोई रिकत नहीं आने वाली है आपको क्योंकि हमने बहुत अच्छे से समझे हैं सारे चरण दो हमने प्रशन भी कर standard रूप में ही दे रखा है 4x square plus 3x plus 5 बराबर 0 क्या करते हैं हम सबसे पहले वही अचरपत का पक्षांतरन 4x square plus 3x बराबर minus 5 फिर क्या करते हैं बच्चो याद किजिए हम करते हैं x square के गुणां का भाग x square के गुणां का भाग लगा देंगे तो यह हो जाएगा x square plus 3 बटे 4x बराबर minus 5 बटे 4 फिर हम क्या करते हैं x के गुणां के आदे का वर्ग दोनों तरफ जोड़ देते हैं तो x का गुणां 3 बटे 4 है इसका वर्ग इसका आदा कितना हो जाएगा 3 बटे 8 हो जाएगा उस a तो बन जाएगा आपके पास x का square plus 2 a b plus b square और इदर आपके पास आजाएगा बच्चों minus 5 बटे 4 plus 3 का square no और 8 का square कितना चोंसाट 8 का square कितना बच्चोंसाट मिल जाएगा और आगया आप इसको लिखेंगे lhs में तो आपको मिल गया a plus b का whole square और rhs में lcm आगया आपके पास 64 4 और 64 का lcm कितना आता है 4 और 64 का लैसे आता है 64 64 में जब आप चैर का भाग लगांगे तो 16 बार जाएगा 16 को minus 5 से गुना करेंगे तो कितना जाएगा 80 आजाएगा क्या बच्चों 16 पंजे कितना होता है 80 plus ये कितना चल रहा है 9 तो आप यहाँ से देखेंगे x plus 3 बटे 8 का whole square किसके वरावर आगया minus 71 बटे 64 के अब जब आप दोनों और वर्ग मूल लेंगे x plus 3 बटे 8 बराबर आजाएगा root के अंदर minus 71 बटे 64 वो भी किसमे plus minus अब root के अंदर क्या आ गई है रिनात्मक संख्या आ गई है तब आपको पता पढ़ गया कि यहाँ मूल कैसे होंगे विद्यमान नहीं होंगे या फिर कैसे होंगे कालपनिक होंगे ता आप क्या लिख देंगे आता है दिये गए समी करण के मूल विद्यमान नहीं है मूल विद्यमान नहीं है क्यों कि root के अंदर negative संख्या आती है आप ऐसे भी देख सकते है दी बराबर B2-4AC का मान क्या होना चाहिए था जीरो या जीरो से बड़ा होना चाहिए था यहाँ आप देखिए यहाँ आप D मान निकाल के देखिए D का मतलब क्या था B2-4AC और पिछले वीडियो में मैंने आपको एक condition बताई थी कि B2-4AC का मान या तो 0 होना चाहिए या क्या होना चाहिए जीरो से बड़ा अर्था धनात्मक होना चाहिए यहाँ आप निकाल के देखिए B का मान कितना है 3, A का मान है 4, C का मान कितना है 5 तो 3, 4, 5 हो गया तो देखिए B का मान है 3, 4, A का मान 4 और C का मान 5 यहाँ पे 9 माइनस कितना हो गया 80 जो कि कितना है माइनस गतर जो कि क्या है रिनात्मक है और हमने पढ़ लिया था कि अगर क्या है D का मान रिनात्मक है B square minus 4 AC का मान रिनात्मक है तो मूल विद्यमान नहीं होंगे जो कि हमने यहां लिखा है आपने देखा विधी भी apply किये तब भी आपके साथ यहीं आया आप direct भी पता कर सकते थे कि मूल विद्यमान है या नहीं और मैंने का था कि इसकी चर्चा हम क्या करेंगे आग आने वाले वीडियो में करेंगे जब हम द्वी घास समीकर्ण के मूलों के प्रकृति के बारे में अध्यन करेंगे ठीक है बच्चों देखिए next question प्रसन संक्या एका बाग 4 यहां पर आपको वही पूर्ण वर्ग बनाने की विदी द्वारा क्या करना है द्वीगा समीकर्ण के हल गयात करने है समीकर्ण आपके पास यह है क्या है समीकर्ण 4 x square प्लेस 4 root 3 x प्लेस 3 बराबर कितना 0 सबसे पहले वही काम क्या करेंगे अचरपद का पक्षांतरण तो 4 x square प्लेस 4 root 3 x बराबर माइनस 3 उसके बाद में आप क्या करते हैं उसके बाद में आप x square के गुणांक का भाग लगाते हैं तो 4 का जब आप भाग लगाएंगे x square के गुणांक कितना है 4 इसका भाग लगाएंगे तो x square प्लेस root 3 x बराबर माइनस 3 बटा 4 बचेगा clear है अब आप क्या करते हैं x के गुणांक के आदे का वर्ग दोनों तरफ जोड़ते हैं तो यहाँ पर आपको मिल गया है x का गुणांक कितना है root 3 है और root 3 का आदा कितना होता है root 3 बटे 2 इसका वर्ग आप क्या कर देंगे दोनों तरफ जोड़ देंगे root 3 बटे 2 का वर्ग आप दोनों तरफ जोड़ेंगे तो यहाँ तो आपके पास दिग गया आपको a square plus 2 a b की जगे root 3 बटे 2 plus b square बराबर minus 3 बटे 4 plus 3 बटे 4 root 3 का square कितना होता है 3 और 2 का square 4 LHS में आपको क्या मिल गया है बच्चों वही a plus b का holy square a plus b कितना है root 3 बटे 2 का holy square बराबर कितना बच्चों 0 दोनों और हम क्या ले लेंगे अब वर्ग मूल ले लेंगे दोनों और वर्ग मूल लेने पर आपको मिल जाएगा x plus root 3 बटे 2 बराबर plus minus 0 का वर्ग मूल कितना होता है 0 अतहे x के 2 मांच जो आपको मिले हैं वो क्या है minus root 3 बटे 2 और अगला भी क्या minus root 3 बटे 2 ही क्योंकि 0 को जोडने या गठाने पर कोई भी प्रभाव नहीं पढ़ना है तो द्विघा समीकन के मूल कैसे हैं बच्चों दोनों मूल वास्तविक हैं और समान हैं दोनों मूल कैसे हैं वास्तविक और समान वास्तविक का मलब वास्तविक संख्या इस प्रकरती के बारे में भी हम आगे आने वाले भागों में चर्चा करने वाले हैं कि कब मूल समान और वास्तविक होंगे यहां आपको यह द्यान रखना है कि मूल समान भी आ सकते हैं और अलग-अलग भी आ सकते हैं या ऐसा भी हो सकता है कि मूल विद्यमान ही नहीं हो तीनों केसों के लिए अलग-अलग कंडिशन्स भी है बच्चों आगे आले वाले वीड अंत्रन X square के गुणांक का भाग लगा देंगे X के गुणांक के आदे का वर्ग एक बटे दो का अदा कितना हो जाएगा बच्चों? एक बटे चार एक बटे चार का वर्ग आप दोनों तरफ जोड देंगे क्लियर है एक तरफ तो आपके पास बनेगा बटे 4 बराबर 33 बटे 16 और X बराबर का होल स्कौायर ब़राबर ठीक का बचो whilst a Tcheo 21 दोनों तरह वर्ग मूढ लेंगे तो X PLUS 14 बराबर आ जाएगा PLUS माइनस रूट 33 बटे 4 और X बराबर आजाएगा MINUS 1 पटे से प्लसट्वूट 33पटे चार और ऐसन पर यह न है राबर एक प्लसट्रूट 33पाद चार और एक माइनस 1-2 माइनस अरूट 33 इस हम तो एकक्स के दो मान आपको मिल गए हैं पूंड वुर्य विदी से आपको इसको कि प्लसट्व में ऑगई होगी ठीक है एक्सिस अचरपद का पक्षांतरण करना है एक्सिस क्वार के गुणांग का भाग लगाना है जो समी करना है उसमें एक्स के गुणांग के क्या आदा करके उसका वर्ग दोनों तरफ जोड़ देना है दोनों और वर्ग मूल लेना है और आपके पास हल होगा भाग लगा लें एक्स के गुणांक के आदे का वर्ग आप क्या कर दें दोनों तरफ जोड़ दें एक बटे दो का आदा एक बटे चार यह हो जाएगा माइनस दो प्लेस एक बटे चार का वर्ग यहां तो बन जाएगा यह प्लेस बी का होली स्क्वाइर इदर बन जाएगा 16 लसे मागया यह माइनस 32 प्लेस एक हो गया दोनों और वर्ग मूल लेंगे दोनों और वर्ग मूल लेंगे तो माइनस 31 बटे 16 आएगा और रूट के अंदर माइनस आते ही आप क्या बोलेंगे मूल विध्यमान नहीं है या क्या है मूल कालपनिक है आप बोल सकते हैं कि मूल कालपनिक है या आप बोलेंगे कि मूल विद्यमान नहीं है ठीक है वापस से मैं बोलूंगा कि मूल विद्यमान नहीं हो सकते हैं कि मूल विद्यमान हो और विद्यमान होने के केस में दोनों अलग अलग भी हो सकते हैं अगला देखिए आपके पास है 4X स्क्वाइर प्लैस 4BX अचर पद को आप दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो यह हो जाएगा A स्क्वाइर माइनस B स्क्वाइर क्लियर अब आप क्या करते हैं X स्क्वाइर के गुणांक का भाग लगाते हैं तो X स्क्वाइर प्लैस BX बराबर A स्क्वाइर माइनस B स्क्ाइर बटे कितना? चार फिर आप क्या करते हैं X का गुणांग यहां कितना है X का गुणांग है B B का आदा हो जाएगा B बटे दो उसका वर्ग आप दोनों तरफ जोड देंगे तो X square प्लेस B X प्लेस B बटे दो का वर्ग आप इधर भी जोड देंगे और A square माइनस B square बटे चार तो है और B बटे दो का वर्ग आप इधर जोड देंगे दोनों तरफ आप जोड देंगे इधर तो आपको मिल जाएगा A प्लेस B का whole square और इधर आपको मिल गया है देखो बच्चों LCM आ जाएगा 4 A square माइनस B square और प्लेस का क्या B square माइनस B square प्लेस B square कैंसिल आउट हो जाएगा और आपको मिल जाएगा X प्लेस B बटे दो का whole square बराबर A square बटे कितना 4 फिर आप क्या करते हैं दोनों और वर्ग मूल लेते हैं तो आप लिखेंगे दोनों और वर्ग मूल लेने पर वर्ग मूल लेने पर आपको मिल जाएगा X प्लेस B बटे दो बराबर प्लेस माइनस A बटे दो A square का root A हो जाएगा 4 का root 2 हो जाएगा ठीक है फिर यह हो जाएगा X प्लेस B बटे दो प्लेस माइनस A बटे दो एक बार आप प्लेस का sign ले लेंगे अभिष्टे मूल है बच्चों तो पोनुगार की विदी पर आधारित हमने प्रसन संक्या एक के सभी भाग कर लिए हैं बच्चों उमीद है आपको समझ में आया होगा प्रियास करते रहिए दोहराते रहिए धन्यवाद बच्चों आज हमने पढ़ा है कक्षा नौ में हिंदी वहवारिक व्याकरन विशय में पत्र लेखन भाग एक पर कक्षा दस में कनित विशय में बहुपद प्रिश्णावली तीन दश्मलव चार भाग नौ बच्चों कल हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में अंग्रेजी विशय में बुप बी हाइव से तसांड अफ म्यूजिक भाग तीन चार पैपाच कक्षा दस में संस्कृत विशय में शुची परियावरणम तथा संस्कृत व्याकरणम विशय में प्रत्य बच्चों हमारे इस कारेक्रम के कंटेंड पार्टनर हैं मिशन ग्यान तथा इस कारेक्रम में तक्निकी सहयो यूनिसिफ, स्टरलाइट, एड इंडिया फाउंडेशन, एवम, पुरमल फांडेशन, द्वारा प्रदान किया जा रहा है बच्चों आपको है कारेक्रम कैसा लगा? अपने सुजाब अवश्य दें। कारेक्रम से संबंदित आपके सुजाब हमें इमेल और डाग द्वारा भेड़ सकते हैं। हमारा इमेल एड्रेस है feedback.shikshadarshan2021 at the rate gmail.com और डाग का पता है निदेशक, राजस्तान राज्य, शैक्षिक अनुसंधान एवम प्रशिक्षन परिशत 111 सहेली मार्ग सहेलियों की बाड़ी के सामने उदैपुर 313001